तो दोस्तों देखिए आज का क्लास ये क्लास नंबर आप लोग का थ्री है। क्लास वन और टू अगर यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक जो है वीडियो के DESCRIPTION में दिया हुआ है, तो ज़रूर जा करके देखें। और पिछले जितने भी क्लासेस हैं सारे क्लासेस का जो है प्लेलिस्ट एक ही जगह बना दिया गया, तो आप जा करके सारे क्लास जो है देख सकते हैं। इसका पीडीएफ आप लोगों को देखिए टेलीग्राम पर शेयर कर दिया जाएगा। कल का जो है पीडीएफ शेयर नहीं कर पाए, नहीं बन पाया था, लेकिन आज जो है आप लोग का शेयर कर दिया जाएगा, तो ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा पीडीएफ के लिए दोस्तों, ठीक है, जो कि वीडियो के DESCRIPTION में उसका भी लिंक दिया हुआ है, ठीक है। चलिए बात करते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड राज्य में छावनी बोर्ड की संख्या क्या है? तो देखिए झारखंड राज्य में छावनी बोर्ड की संख्या दोस्तों आप लोग का एक है, मात्र एक एक है, जो कि रामगढ़ में आप लोग का विद्यमान है, यानी स्थित है, ठीक है। छावनी बोर्ड की स्थापना जो है, थोड़ा इसके बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। छावनी बोर्ड की स्थापना जो है संसदीय अधिनियम के तहत उन शहरों में की जाती है जहां सैन्य छावनी अवस्थित है, ठीक है। छावनी बोर्ड की स्थापना तो कहाँ पर होती है? तो संसदीय अधिनियम के तहत जो है उन शहरों में की जाती है जहाँ सैन्य छावनी बोर्ड अवस्थित है, ठीक है। यह जो है प्रत्यक्ष रूप से केंद्रीय रक्षा मंत्रालय के अधीन होता है, इसमें राज्य सरकार का जो है कोई भी नियंत्रण नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में दर्शाया गया हाथी प्रतीक है। आपको बतानी है हाथी जो है क्या चीज़ का प्रतीक है नए राज्य चिन्ह में। इसका देखिए सही आंसर होगा सी नंबर दोस्तों, जो कि राज्य के ऐश्वर्य का और प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों तथा समृद्धि का, ये दोनों ही ऑप्शन आप लोग का जो है सही आ जाएगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, कुछ हम बात कर लेते हैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट चीज़। देखिए झारखंड लोगो आप लोग तो देखे ही होंगे दोस्तों, ठीक है। झारखंड लोगों के जो है दूसरा वृत्ताकार खंड में जो है चौबीस हाथी को दर्शाया गया है, ध्यान रखिएगा। दूसरा वृत्ताकार खंड में जो है चौबीस हाथी को दर्शाया गया है और तीसरा वृत्ताकार खंड में बात कर लें तो दोस्तों चौबीस पलाश फूल को जो है दर्शाया गया है। और पलाश फूल जो है राज्य के अप्रतिम प्राकृतिक सौंदर्य का परिचायक है। चौथा वृत्ताकार खंड की बात करें दोस्तों, जो कि सौर चित्रकारी के अड़तालीस नृतकों को दर्शाया गया है, ध्यान रखिएगा सौर चित्रकारी के अड़तालीस नृतकों को दर्शाया गया है। और वह दोस्तों क्या चीज़ का प्रतिबिंबित करता है, तो ध्यान रखिएगा जो जनजातियों की समृद्धि, संस्कृति, विरासत को जो है प्रतिबिंबित करता है, ठीक है। राज्य चिन्ह के जो है बीच में देखा जाए तो दोस्तों आप लोग जान रहे हैं कि अशोक स्तंभ को दिखाया गया है, जो भारत के उत्तम सहकारी संघवाद, इसमें झारखंड की जो है सहभागित एवं अद्वितीय भूमिका को जो है रेखांकित करता है, ठीक है। तो आप लोग दोस्तों इसका जो आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये आ, मतलब क्या क्या छूट गया दोस्तों झारखंड के, देखिए पहला वृत्ताकार खंड में क्या है तो आप लोग ऊपर में Hindi में लिखा हुआ है झारखंड सरकार और नीचे में बीचों बीच में लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ झारखंड English में, ठीक है। और एक और छूट गया दोस्तों जो कि अंतिम चक्र में झारखंड का क्या है तो साठ सफ़ेद वृत्त, ठीक है, ध्यान रखिएगा साठ सफ़ेद वृत्त जो है आप लोग का अंतिम चक्र में है। तो ये सब दोस्तों आप लोग को ध्यान रखना जरूरी है, जो कि एग्जाम में क्वेश्चन इससे बनता है। देखिए राज्य की जो है कुल जनसंख्या जीरो से छः आयु वर्ग, जीरो से छः आयु वर्ग मतलब ये दोस्तों मतलब क्या जाएगा शिशु लिंगानुपात की यहाँ पर देखिए बात हो रही है, ठीक है। शिशु माने बच्चे लोगों के जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या का प्रतिशत लगभग आपको जो है बतानी है। तो देखिए शिशुओं की बात करें तो दोस्तों राज्य में जो है कितना है तो सोलह प्रतिशत इसका आ जाएगा सी नंबर। ध्यान रखिएगा राज्य की जो है कुल जनसंख्या में जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या का प्रतिशत जो है कितना है तो सोलह प्रतिशत है, ठीक है। तो देखिए इसमें जनसंख्या इसका जो गणना हुई है लास्ट जनगणना तो आप लोग जान रहे हैं कि 2011 में हुई है। और शिशु लिंगानुपात की बात करें तो झारखंड राज्य में हम लोग का नौ सौ अड़तालीस है, जो कि एग्जाम में देखिए क्वेश्चन बनता है, इससे पूछा जाता है। देखिए सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात की बात करें तो कहाँ पर कौन से जिले में है तो देखिए पश्चिमी सिंहभूम में जो है सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात है, जहाँ पर नौ सौ तिरासी है। सबसे न्यूनतम की बात करें तो ध्यान रखिएगा धनबाद जिला में है, जहाँ पर मात्र नौ सौ सोलह है। चलिए अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का ये है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड प्रदेश को संबोधित किया गया है। तो देखिए कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड प्रदेश को कुक्कट, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कुक्कट नाम से देखिए संबोधित किया गया है। इसको हम लोग कुक, कुक्कुट देश भी कहते हैं, ठीक है। और ये जो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं, आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहे हैं, खोखरा जो है ध्यान रखिएगा जो कि तुजू के जहांगीर में संबोधित किया गया है, तुजू के जहांगीर द्वारा, ठीक है। छोटा नागपुर दोस्तों जो कि ध्यान रखिएगा ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में जो है छोटा नागपुर, छोटा नागपुर को जो है झारखंड को छोटा नागपुर के रूप में जो है संबोधित किया गया था। और झारखंड दोस्तों जो कि आप लोग जान रहे हैं, झारखंड का देखिए जो है झारखंड शब्द का जो है प्रथम पुरातात्विक प्रमाण जो है तेरहवीं सदी के ताम्रपत्र में मिलता है। तो ये सब दोस्तों आप लोग को जो है ध्यान में रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस स्थान से बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो देखिए किस स्थान से बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो इसका सही आंसर क्या होगा सो डी नंबर, ठीक है, जो कि सीतागढ़ पहाड़ हजारीबाग। कहाँ पर है सो सीतागढ़ पहाड़ हजारीबाग, जो कि यहाँ से दोस्तों झारखंड के किस स्थान से देखिए बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो सीतागढ़ पहाड़ हजारीबाग से जो है बौद्ध मठ के अवशेष प्राप्त हुए हैं। देखिए यहाँ पर बात करते हैं आप लोग का सारे ऑप्शन हम आप लोगों को क्लियर कर दे रहे हैं। देखिए बारूडी जो कि सिंहभूम में स्थित है, यहाँ से जो है पाषाणकालीन मृद भांड के टुकड़े, पत्थर की हथौड़ी, पक्की मिट्टी के मटके, ये सब जो है आप लोग देखिए बारूडू सिंह बारूडी सिंहभूम से पाए गए हैं। नामकुम रांची से बात करते हैं दोस्तों, ध्यान रखिए यहाँ से जो है तांबे एवं लोहे के औजार तथा बाण के फलक जो है मिले हैं नामकुम रांची से। दुमदुमा हजारीबाग से दोस्तों देखिए क्या क्या मिला, हम थोड़ा आपको रिवाइज कराना चाह रहे हैं। देखिए दुमदुमा से जो है यहाँ से जो है ध्यान रखिए सो शिवलिंग, ठीक है, शिवलिंग पाए गए हैं दुमदुमा हजारीबाग से। तो ये सब दोस्तों देखिए आप लोग रेगुलर रिवाइज कीजिएगा तो याद रहेगी।
देखिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस स्थान से तांबे की उनचास खानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं जिसका संबंध ताम्रपाषाण काल से है? तो इसका देखिए सही क्या आंसर होगा डी नंबर जो कि बाहर गंडा इसका देखिए राइट आंसर होगी। ठीक है, डी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। बाहर गंडा दोस्तों आप लोग का कहाँ पर स्थित है? तो ध्यान रखिएगा हजारीबाग जिला में स्थित है आप लोग का बाहर गंडा। ठीक है, देखिए ताम्रपाषाण काल से देखिए इसका संबंध जो है ताम्रपाषाण काल से है, तो ध्यान रखिए ताम्रपाषाण ताम्रपाषाण काल की जो है केंद्र बिंदु दोस्तों कहाँ पर कहाँ था? तो ध्यान रखिएगा सिंहभूम जो है ताम्रपाषाण काल का केंद्र बिंदु था। और दोस्तों मानव द्वारा जो है प्रयोग की गई प्रथम धातु की बात करें तो तांबा था। ठीक है, मानव द्वारा प्रयोग की गई प्रथम धातु क्या था? तो तांबा था। देखिए अगले क्वेश्चन बात करते हैं, अकबर ने निम्न में से किसे झारखंड पर विजय प्राप्त करने हेतु भेजा था? तो देखिए इसका सही आंसर है शहबाज खां, यहाँ पर डी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। देखिए अकबर ने जो है पंद्रह सौ पचासी में, ठीक है, पंद्रह सौ पचासी में जो है शाहबाज खां को यहाँ पर देखिए विजय प्राप्त करने हेतु भेजा था। और इस और इस युद्ध में जो है नागवंशी शासक मधुकरण शाह, ध्यान रखिएगा दोस्तों इस इस युद्ध में जो है नागवंशी शासक मधुकरण शाह की पराजित हुई, ठीक है, पराजित हुई तथा मधुकरण शाह को जो है वार्षिक मालगुजारी देना जो है स्वीकार किया। ठीक है, मधुकरण शाह ने जो है वार्षिक मालगुजारी देना स्वीकार किया, क्योंकि इस लड़ाई में जो है मधुकरण शाह नागवंशी राजा जो था उनकी जो है पराजित हुई और शाहबाज खां देखिए यहाँ पर जो है विजय हुआ था, इसके कारण दोस्तों इनको जो है मालगुजारी देना पड़ रहा था। चलिए अगले क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जहांगीर द्वारा कैद से मुक्त करने के बदले दुर्जनशाल ने कितने रुपए वार्षिक कर देना स्वीकार किया था? देखिए इस क्वेश्चन का तो सही आंसर आप लोग का छः हज़ार रुपये होगा। ठीक है, ए नंबर आप लोग का राइट आंसर होगा। इसके बारे में दोस्तों एक पीछे एक कहानी है जो कि हम आप लोगों को देखिए विस्तार से बताना चाह रहे हैं, हालांकि आप लोग बहुत कुछ जानते हैं लेकिन फिर भी हम आपको सुनाना चाहते हैं। देखिए इब्राहिम खान ने जो है नागवंशी राजा दुर्जन साल को मुगलों की अधीनता स्वीकार करने का आदेश दिया तथा इसे जो है मना करने पर दुर्जन साल को 12 वर्षों तक ग्वालियर के किले में बंदी बनाकर रखा था। ठीक है, उसके बाद में क्या हुआ, सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जो है जहांगीर ने दर, जहांगीर के दरबार में जो है एक हीरे की असलियत को लेकर क्या हुआ था कि विवाद हो गया था। ठीक है, कब? तो सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में तो विवाद हो गया था और इन हीरों की जो परखने के लिए दुर्जन साल को ग्वालियर से शाही दरबार बुला लिया गया। ठीक है, और उस समय फिर क्या हुआ, दुर्जन साल द्वारा जो है हीरो की पहचान कर लेने के बाद जहांगीर ने खुश होकर दुर्जन साल को जो है पदवी प्रदान की, ठीक है। मतलब दुर्जन साल को जो है शाह की पदवी, क्या चीज़ का पदवी तो ध्यान रखिएगा, शाह की पदवी जो है प्रदान की। मतलब क्या हुआ कि दुर्जन साल द्वारा जो हीरो की पहचान कर लेने के बाद जो है जहांगीर ने खुश होकर जो है दुर्जन साल को शाह की पदवी प्रदान करते हुए मुक्त कर दिया था, उसका राज्य जो है वापस कर दिया। उसके बदले देखिए दुर्जन साल ने जो है मुगल शासक जहांगीर को छः हज़ार रुपये वार्षिक कर देना जो है स्वीकार किया। तो ये था दोस्तों इसके पीछे पूरा कहानी, आप लोग याद रखिए, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है इससे। अगले क्वेश्चन देखिए, नागवंश की राजधानी तथा उसके संस्थापक के संदर्भ में कौन सा मिलान गलत है। दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ आप लोग को जो है टेलीग्राम पर मिलेगी, ठीक है। देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, नागवंश की राजधानी तथा उसके संस्थापक के संदर्भ में कौन सा मिलान गलत है। देखिए सुत्यांबे जो कि फनी मुकुट राय बिल्कुल सही है, दोईसा दुर्जन शाह बिल्कुल सही है, पालकोट यदुनाथ शाह बिल्कुल सही है, रातूगढ़ सारनाथ शाह नहीं होगा, ये बिल्कुल यहाँ पर जो है गलत है। यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा उदयनाथ शाह, ठीक है, रातूगढ़ की स्थापना से उदयनाथ शाह द्वारा देखिए किया गया है। थोड़ा तो हम आपको रिवाइज कराना चाह रहे हैं राज, रा, राजधानी और इसके संस्थापक, ठीक है। देखिए सुतियांबे जो कि फनी मुकुट राय द्वारा स्थापित किया गया और सुतियांबे से दोस्तों चुटिया ले आया गया किसके द्वारा, तो प्रताप राय द्वारा, ठीक है, यानी चुटिया राज, राजधानी के संस्थापक प्रताप राय, ठीक है, प्रताप प्रताप राय के थे। उसके बाद चुटिया से लेकर के खुखरा ले गया अपना राजधानी को कौन, तो भीमकर्ण है, ठीक है। तो खुखरा की राजधानी के संस्थापक कौन हुए, तो भीमकर्ण। फिर देखिए खुखरा से लेकर के दोईसा लेकर के चले गए कौन, तो दुर्जन शाह, तो दोईसा की राजधानी के संस्थापक दोईसा दुर्जन शाह, ठीक है। फिर दोईसा से लेकर के पालकोट राजधानी ले गया अपना और पालकोट की राजधानी के संस्थापक कौन बने, तो यदुनाथ शाह। फिर देखिए पालकोट से पालकोट भोरो ले गए, पालकोट भोरो के राजधानी के संस्थापक जगन्नाथ शाह, ठीक है। पालकोट भोरो से लेकर के रातूगढ़, आप फिर रातूगढ़ ले आए कौन, तो उदयनाथ शाह, यानी इसमें उदयनाथ शाह जो है रातूगढ़ के संस्थापक रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड में जनजातीय विद्रोह के प्रारंभ के लिए निम्न में से कौन सा राजनीतिक कारण उत्तरदायी था। देखिए जनजातीय विद्रोह झारखंड में प्रारंभ होने के लिए कौन सा राजनीतिक कारण उत्तरदायी था, तो देखिए अंग्रेजों द्वारा आदिवासियों का शोषण बिल्कुल सही है, अंग्रेज अंग्रेजी कानून को आदिवासी क्षेत्र में जबरन लागू कराया जाना ये भी बिल्कुल सही है, यानी उपरोक्त इसमें दोनों ही कथन आप लोग का देखिए सही हो जाएगा। देखिए सबसे पहला जनजातीय विद्रोह की हम लोग बात करें तो ढाल विद्रोह के रूप में देखिए सबसे पहला जनजातीय विद्रोह लिया था, जिसका ढाल विद्रोह दोस्तों कब से कब तक चला था, सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के सत्रह सौ सतहत्तर तक देखिए ढाल विद्रोह जो है चला था।
यानी इसमें देखिए ये जो है कुल दस साल तक देखिए ये जो है विद्रोह आप लोग का जो है चला था, ठीक है। ये यह विद्रोह जो है झारखंड प्रदेश में अंग्रेजों के विरुद्ध प्रथम विद्रोह जो है कहा गया, ठीक है। इसका नेतृत्व ध्यान रखिए जगन्नाथ ढाल द्वारा जो है किया गया था। और इसके दमनकर्ता की बात करें इस विद्रोह की तो लेफ्टिनेंट रूक तथा चार्ल्स मेगन को देखिए भेजा था दमन कर दमन करने के लिए, लेकिन ये जो है असफल रहे। यानी दमनकर्ता दोस्तों हालांकि इसका यही रहेगा लेफ्टिनेंट रूक तथा चार्ल्स मेगन। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, झारखंड में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कब हुई? तो देखिए झारखंड में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत दोस्तों कब हुआ है आपको ये बतानी है। तो डी नंबर इसका सही आंसर होगा, जो कि 12 जून अठारह सौ सत्तावन को जो है झारखंड में अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह की शुरुआत हुई। देखिए कहाँ से, तो रोहिणी गांव देवघर। रोहिणी गांव कहाँ पर है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा देवघर में जो है रोहिणी गांव है, यहीं से जो है अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह स्टार्ट हुआ था। और यह जो गाँव है रोहिणी गाँव अजय नदी के किनारे अवस्थित है, ठीक है। बारह जून अठारह सौ सत्तावन को जो है रोहिणी गांव के रोहिणी गांव में क्या होता है कि मेजर मैकडोनाल्ड के नेतृत्व में जो है पद स्थापित बत्तीसवें रेजिमेंट के, ठीक है, पद स्थापित बत्तीसवें रेजिमेंट के सैनिकों द्वारा लेफ्टिनेंट नॉर्मन लेस्ली की जो है हत्या के बाद यह विद्रोह जो है प्रारंभ हो गया। तो दोस्तों आप लोग को ध्यान रखना है बत्तीसवें रेजिमेंट के सैनिक द्वारा जो है लेफ्टिनेंट नॉर्मन लेस्ली की जो है हत्या के बाद इस विद्रोह को देखिए जो है इस विद्रोह का जो है प्रारंभ हो गया, ठीक है, माने स्टार्ट हो गया। देखिए अगले क्वेश्चन आप लोग का है, यहाँ पर जो है महात्मा गांधी की झारखंड यात्राओं में से कितनी यात्राओं का संबंध चंपारण सत्याग्रह से है? तो देखिए चंपारण सत्याग्रह से कितने यात्राओं का संबंध है, तो देखिए इसका सही आंसर होगा सी नंबर दोस्तों चार यात्राओं का संबंध जो है चंपारण सत्याग्रह से है। देखिए कुल मिलाकर महात्मा गांधी तो कई बार झारखंड आ चुके हैं, जो कि 1917 से लेकर के 1940 के बीच में महात्मा गांधी झारखंड में कई बार आ चुके हैं, ठीक है। लेकिन फर्स्ट जो है चार बार चंपारण सत्याग्रह से रिलेटेड में आए थे, ठीक है। चलिए हम लोग बात करते हैं इसके बारे में और कुछ हम आपको देखिए जानकारी देते हैं। देखिए इनमें से जो है गांधी जी झारखंड में जो है प्रथम चार यात्राओं का जो है ध्यान रखिएगा संबंध जो है चंपारण आंदोलन से है। गांधी जी पहली बार जो है तीन जून, ध्यान रखिए सब, गांधी जी पहली बार तीन जून 1917 को जो है झारखंड आए थे। और गांधी जो है अंतिम बार रामगढ़, ठीक है, गांधी जी अंतिम बार रामगढ़ के कांग्रेस अधिवेशन के सिलसिले में झारखंड आए थे। ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ है दोस्तों, आप लोग ज़रूर ध्यान में रखिएगा। देखिए अगले क्वेश्चन है, इनमें से किस व्यक्ति को संथाल का देवदूत कहा जाता है? तो देखिए डॉक्टर एंड्रू कैम्पबेल इस, कैम्पबेल इसका जो है सही आंसर होगा सी नंबर, ठीक है। देखिए संथालों के बीच जो है उत्कृष्ट कार्य करने के लिए डॉक्टर एंड्रू कैम्पबेल को जो है केसर ए हिंद की उपाधि से नवाजा गया। तो ध्यान रखें सो सी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए, झारखंड का प्रथम अंतर्जातीय आदिवासी संगठन आपको बतानी है।
झारखंड का प्रथम अंतर्जातीय आदिवासी संगठन, तो इसमें से दोस्तों कौन सा संगठन था? तो छोटा नागपुर उन्नति समाज इसका जो है सही आंसर होगा। ठीक है, इसका देखिए सही आंसर क्या होगा, सी नंबर, ए नंबर आप लोग का देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा, यह जो छोटा नागपुर झारखंड का राज्य का जो है प्रथम अंतर्जातीय आदिवासी संगठन जो कि छोटा नागपुर उन्नति समाज था, इस इसके सदस्य केवल जो है आदिवासी ही हो सकते थे। ठीक है, छोटा नागपुर उन्नति समाज के इनके जो सदस्य थे सिर्फ आदिवासी ही बन सकते थे। ठीक है, ध्यान रखिए इसमें छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना की बात करें तो 1915 में जो है छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना हुई एंग्लिकन मिशन के बिशप कैनेडी की सलाह पर। ठीक है, एंग्लिकन मिशन के बिशप कैनेडी की सलाह पर। ध्यान रखिएगा छोटा नागपुर उन्नति की समाज की स्थापना जो है एंग्लिकन मिशन के बिशप कैनेडी की सलाह पर क्रिश्चियन स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन का नाम बदलकर छोटा नागपुर उन्नति समाज रखा गया। इसकी जो है स्थापना जुएल लकड़ा, पॉल दयाल, बंदीराम उरांव तथा टेबले उरांव के नेतृत्व में जो है किया गया। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसकी स्थापना जो है जुएल लकड़ा, पॉल दयाल, बंदी उरांव तथा टेबले उरांव के नेतृत्व में किया गया। 1915 ईस्वी में छोटा नागपुर उन्नति समाज द्वारा जो है मुंडारी भाषा में आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन किया गया था। तो ये सब दोस्तों आप लोग ध्यान में रखना है, रेगुलर आप लोग बने रहें, सारा चीज़ आप लोग को याद हो जाएगा एग्जाम तक। छोटा नागपुर संयुक्त संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए छोटा नागपुर संयुक्त संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे आपको ये बतानी है दोस्तों। देखिए सुखदेव सिंह इसका जो है सही आंसर होगा। ऐसा क्वेश्चन नहीं रहेगा दोस्तों जो कि आप लोग एग्जाम में पढ़ेंगे और आप लोग को जो है समझ में नहीं आएगा। सारा क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आएगा और अच्छे से मार्क्स ले ले आ पाएंगे। जरूर आप लोग रेगुलर क्लास में बने रहें। ठीक है, इसका सही आंसर होगा बी नंबर सुखदेव सिंह। ठीक है, जो कि आप लोग ध्यान रखिएगा जो कि छोटा नागपुर संयुक्त संघ की स्थापना जो है कब हुआ है, तो उन्नीस सौ चौवन में जो है छोटा नागपुर संयुक्त संघ की स्थापना की गई है। बाद में जो है देखिए इस पहला अध्यक्ष तो सुखदेव सिंह को बनाया गया, बाद में जो है इसका अध्यक्ष देखिए राम नारायण सिंह को बनाया गया। ठीक है, बाद में जो है राम नारायण सिंह को इसका अध्यक्ष बनाया गया और राम नारायण सिंह को जो है शेर ए छोटा नागपुर, ठीक है, राम नारायण सिंह को ध्यान रखिएगा शेर ए छोटा नागपुर भी कहा जाता है। महात्मा गांधी ने इसे जो है छोटा नागपुर केसरी की उपाधि दी थी। राम नारायण सिंह को महात्मा गांधी ने इसे जो है केसरी की उपाधि प्रदान की थी। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन देखते हैं। देखिए पड़हा पंचायत का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? तो पड़हा पंचायत का सर्वोच्च अधिकारी दोस्तों देखिए कौन होता है, तो पड़हा राजा, डी नंबर इसका जो है सही आंसर आएगा। देखिए यह जो पड़हा पंचायत है दोस्तों ध्यान रखिए, यह जो है मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत आता है। ठीक है, पड़हा पंचायत जो है मुंडा शासन व्यवस्था के अंतर्गत आता है। कई गांवों से मिलकर जो है बनी पंचायत को पराहा या फिर देखिए पढ़ा पंच पढ़ा पंचायत कहा जाता है, ठीक है, पढ़ा पराहा या फिर देखिए पढ़ा कहा जाता है। पढ़ा के अन्य प्रमुख अधिकारी भी होते हैं दोस्तों, जो जो जैसे कि कुंवर, लाल तथा कारतो होते हैं, ठीक है। पढ़ा पढ़ा के जो है अन्य अधिकारी और क्या कौन कौन होते हैं तो ध्यान रखिएगा, कुंवर, लाल और कारतो, ये जो है पढ़ा के अन्य अधिकारी होते हैं। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए हम आपके पास लेकर के आए हैं, तो बिल्कुल आप लोग इसको इग्नोर मत करें, ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, झारखंड में किस वर्ष सबसे पहले मालगुजारी व्यवस्था लागू की गई थी? देखिए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, देखिए ए नंबर जो है सत्रह सौ पैंसठ इसका जो है सही आंसर होगी, ठीक है। सत्रह सौ पैंसठ में सबसे पहले जो है झारखंड में मालगुजारी व्यवस्था लागू की गई थी। और सत्रह सौ पैंसठ में दोस्तों ध्यान रखिएगा छोटा नागपुर का जो है क्षेत्र ब्रिटिश शासन के अंतर्गत आया था। छोटा नागपुर का क्षेत्र जो है ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जो है सत्रह सौ पैंसठ में ही आया था और इसी समय जो है मालगुजारी व्यवस्था देखिए लागू भी किया गया था। थोड़ा सा Information के बाद मतलब कुछ हम आपको तो ये रिवाइज कराना चाह रहे हैं। छोटा नागपुर टेन्योर्स एक्ट कब लागू किया गया था? तो दोस्तों ध्यान रखिएगा अठारह सौ उनहत्तर में जो है छोटा नागपुर टेन्योर्स एक्ट लागू किया गया था। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम की बात करें तो कब लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ आठ में जो है छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम लागू किया गया था। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम की बात करें तो देखिए उन्नीस सौ उनपचास में जो है संथाल परगना की काश्तकारी अधिनियम लागू किया गया था। ये सब दोस्तों आप लोग याद रखना है, रेगुलर रिवाइज कीजिए, याद रहेगा। अगले क्वेश्चन देखिए, संथाल जनजाति के प्रधान ग्राम देवता को किस नाम से जाना जाता है? संथाल जनजाति के प्रधान ग्राम देवता को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका देखिए सही आंसर क्या आ जाएगा, तो सी नंबर से जो कि जाहिर एरा इसका देखिए सही आंसर होगा। संथाल जनजाति के प्रधान ग्राम देवता को जो है जाहिर एरा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जिसका निवास स्थान की बात करें तो देखिए कहाँ पर है, इसका जो है जाहिर थान, ठीक है, ध्यान रखिएगा जाहिर थान निवास स्थान कहाँ से जाहिर थान कहलाता है, ठीक है। देखिए दूसरा प्रमुख देवता की बात करें संथालों का तो मरांग बुरु जो है दूसरा प्रमुख देवता है संथालों का, ध्यान रखिएगा मरांग बुरु जो है दूसरा प्रमुख देवता है संथालों का। और धार्मिक देव प्रधान की बात करें तो धार्मिक प्रधान को संथालों द्वारा क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखिएगा नायके। धार्मिक प्रधान को संथालों द्वारा क्या कहा जाता है? तो नायके। प्रधान देवता, सॉरी हम आपको बताना चाह रहे थे प्रधान देवता कौन है? तो संथाल में सिंह भोंगा, ठीक है, सिंह भोंगा इसको या फिर देखिए ठाकुर भी कहा जाता है, ठीक है। देखिए संथालों में युवा गिरिया को क्या कहा जाता है दोस्तों? युवा गिरिया को संथालों में क्या कहा जाता है? तो घोटुल, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा संथालों में युवा गिरिया को घोटुल कहा जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। ग्राम प्रधान संथालों का कौन होता है? तो मांझी जो है ग्राम प्रधान कहलाता है। विवाह, विवाह दोस्तों संथालों में विवाह को क्या कहा जाता है? तो बापला, सबसे प्रचलित विवाह की बात करें तो करिंग बापला जो है काफ़ी प्रचलित है संथालों में। देखिए वधु मूल्य को क्या कहा जाता है संथालों में, तो पोन। ठीक है, मांझी मांझी थान में जो है संथाल गांव की पंचायतें बैठती है। ध्यान रखिएगा मांझी थान में जो है संथाल गांव की पंचायत। तो दोस्तों देखिए आप लोग SSC GD constable 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया बुक लेकर के आए हैं, जो कि चक्षु पब्लिकेशन का देखिए ये बुक है, जहां पर आप लोगों को हेल्प करेगा दोस्तों एग्जाम पास होने के लिए। जी हाँ दोस्तों देखिए आप लोगों के लिए स्टडी गाइड है ये, जहां पर आप लोगों को सारे सब्जेक्ट का आप लोग को नवीनतम पैटर्न के आधार पर सौ परसेंट एक्यूरेट सिलेबस के अनुसार आप लोग यहाँ पर देखिए इस बुक में सारे मटेरियल दिया हुआ है, जहाँ पर रीजनिंग के सारे क्वेश्चन रहेंगे, सारे चैप्टर, सामान्य ज्ञान, सामान्य जानकारी यानी जीके के लिए सारे क्वेश्चन आप लोग को मिलेगा, प्रारंभिक गणित दोस्तों यानी मैथ्स के सारे क्वेश्चन मिलेगा, Hindi English के सारे आप लोग को यहाँ पर जो है क्वेश्चंस मिलेंगे, कैसे आप लोग को पढ़ना है, क्या पढ़ना है, सारी जानकारी आप लोग को देखिए इस बुक में अवेलेबल है। जहाँ पर इस बुक में जो अट्ठाईस सौ प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलता है और तीन सॉल्व पेपर आप लोग को जो है दो हज़ार इक्कीस के सहित दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखिए अवेलेबल है इस बुक में। देखिए बुक से संबंधित कोई भी आप लोग का प्रश्न है तो यहाँ पर देखिए व्हाट्सएप कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर। और सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए इस बुक में जो आप लोग को यहाँ पर देखिए जानकारी दिया गया है कि कैसे आप लोग का सिलेक्शन होगा, क्या-क्या पढ़ना है, कितना कितना नंबर का देखिए पढ़ना है जो आप लोग का एग्जाम में आता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए उसके बाद दोस्तों सिलेबस दे दिया है, जो भी आप लोग का एग्जाम में आएगा देखिए यहाँ पर जो है सारे सिलेबस बताया गया है। देन दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखिए विषय सूची आप लोग को देखिए बताया गया है कि आप लोग का जो है एग्जाम में इस, इस बुक में देखिए मतलब क्या क्या दिया हुआ है उसका देखिए विषय सूची दे दिया हुआ है, जो पढ़ना है दोस्तों वही देखिए आप लोग का जो है विषय सूची यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए ये आप लोग का देखिए हल प्रश्न पत्र है दोस्तों जो प्रीवियस। तो देखिए तो यहाँ पर जो है उत्तर सहित व्याख्या सहित आप लोग को यहाँ पर जो है दे दिया गया, सॉल्व जो जो किया है दोस्तों सारे प्रश्न का उत्तर व्याख्या सहित दिया हुआ है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सभी चैप्टर, ये रहा आप लोग का चैप्टर, और यहाँ पर चैप्टर के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए उत्तर भी यहाँ पर दिया हुआ है और उत्तर के साथ जो है उत्तर व्याख्या सहित यहाँ पर जो है बताया गया है। तो दोस्तों आप लोग बुक को परचेस कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप डायरेक्ट क्लिक करके जो है बुक को आप लोग दोस्तों परचेस कर सकते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य का दूसरा बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो देखिए दूसरा बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें तो यहाँ पर जो है लवालंग अभ्यारण्य की इसका जो है सही आंसर होगा। ठीक है, दूसरा की दूसरा बात हो रही है, पहला नहीं है ये दूसरा है, तो लवालंग अभ्यारण्य इसका जो है सही आंसर होगा, जो भी कहाँ पर स्थित है, चतरा जिला में स्थित है। यह जो देखिए चतरा जिला में दो सौ सात वर्ग किलोमीटर स्क्वायर में देखिए जो है फैला हुआ है। देखिए पहला आपको पहला बात करें तो पलामू अभ्यारण्य, ठीक है, पहला जो है सबसे बड़ा अभ्यारण्य जो है पलामू अभ्यारण्य है पहला, जो कि सात सौ चौरानवे किलोमीटर स्क्वायर में देखिए फैला हुआ है। और तीसरे नंबर की बात करें तो देखिए हजारीबाग अभ्यारण्य जो है तीसरा नंबर का अभ्यारण्य है, जो कि आप लोग का ध्यान रखना है, एक सौ छियासी किलोमीटर स्क्वायर में देखिए यह जो है फैला हुआ है।
देखिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य के किस जिले में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना की जा रही है? तो देखिए किस जिले में, तो हजारीबाग जिला इसका जो है सही आंसर होगा। देखिए दोस्तों ध्यान रखिएगा, अब हम आपको देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहे हैं। देखिए राज्य के जो है हजारीबाग जिले में कृषि अनुसंधान परिषद, ठीक है, जिसको हम लोग English में बोलते हैं आई सी ए आर शॉर्ट में, कृषि अनुसंधान परिषद आई सी ए आर नई दिल्ली द्वारा जो है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, ठीक है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान यानी आई आई ए आर की स्थापना प्रस्तावित है। ठीक है, देखिए दोबारा रिपीट कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, राज्य के जो हजारीबाग जिले में कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली द्वारा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, ठीक है, स्थापना का प्रस्तावित है, यानी आई आई ए आर का जो है स्थापना का प्रस्तावित है। देखिए झारखंड की कुल भूमि, कुछ हम आपको देखिए और इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहे हैं। देखिए कृषि क्षेत्र में तो झारखंड की कुल भूमि का जो है तेईस प्रतिशत भाग पर कृषि की जाती है। कुल जनसंख्या का पचहत्तर प्रतिशत कृषि क्षेत्र में जो है कार्यरत है। ठीक है, ध्यान रखिएगा सो झारखंड में जो है अड़तीस लाख हेक्टेयर की भूमि पर जो है कृषि कार्य संभव है। और झारखंड में बात करें तो जो मुख्यतः तीन फसलें जैसे कि धान, गेहूं तथा मक्का की खेती जो है यहाँ पर की जाती है। देखिए धान जो है झारखंड की सर्वप्रमुख फसल है और मक्का जो है यहाँ की दूसरी प्रमुख फसल है। देखिए अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी का मुहाना कहाँ से है आपको ये बताना है। स्वर्ण मुहाना कहाँ पर जाकर के मिल जाती है स्वर्ण रेखा नदी, आपको ये बताना है आंसर। आंसर क्या होगा देखिए इसका देखिए सही आंसर होगा सो ए नंबर, जो कि बंगाल की खाड़ी में जो है मिल जाती है। ठीक है, स्वर्ण रेखा नदी कहाँ जाके मिल जाती है तो बंगाल की खाड़ी में। ये कहाँ से निकलती है दोस्तों देखिए नगड़ी रांची से। ठीक है, ध्यान रखिएगा नगड़ी छोटा नागपुर रांची से यह निकलती है। और इसकी जो है लंबाई की बात करें तो 470 किलोमीटर इसकी जो है कुल लंबाई है। इसके स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदियाँ की बात करें तो काकरो, कांची, खरकई, जामरू, राढ़ू, संजय, ये सब देखिए इसके जो है सहायक नदियां हैं। अफवाह क्षेत्र की बात करें तो कहाँ कहाँ ये फैला हुआ है तो रांची, जमशेदपुर, सिंहभूम क्षेत्र, ये सब देखिए जगहों पर जो है स्वर्णरेखा नदी फैला हुआ है। इस नदी की जो है रेत में सोने का अंश पाया जाता है दोस्तों। यहाँ जो है यह, यह जो है रांची में हुंडरू जलप्रपात का भी निर्माण करती है। देखिए अगले क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में औसत वार्षिक वर्षा आपको जो है बतानी है। औसत वार्षिक वर्षा झारखंड में कितना है तो 140 सेंटीमीटर इसका जो है सही आंसर होगा। ठीक है, देखिए हम बात करते हैं दोस्तों, ये कुछ हम आपको बताना चाह रहे हैं वर्षा ऋतु के बारे में। देखिए यहाँ जो है यह क्षेत्र जो है मध्यम वर्षा वाला प्रदेश है। ठीक है, 140 सेंटीमीटर यहाँ वर्षा होती है तो यह क्षेत्र जो है मध्यम वर्षा वाला प्रदेश कहा जाता है। ठीक है, झारखंड के कुल वर्षा का जो है 80% जल, जल जो है वर्षा ऋतु में ही बरस जाता है। नेतरहाट का पठार दोस्तों ध्यान रखिएगा झारखंड में जो है सर्वाधिक वर्षा ठीक है, ध्यान रखिएगा नेतरहाट का पठार जो झारखंड में सर्वाधिक वर्षा, जहां पर 180 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा, ठीक है, 180 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाला स्थान है नेतरहाट का पठार। सबसे मतलब ज़्यादा वर्षा वहीं पर होती है। झारखंड में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान नेतरहाट का पठार, जहां पर 180 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। जबकि चाईबासा मैदान दोस्तों ध्यान रखिएगा सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है। ठीक है, देखिए सर्वाधिक वर्षा वाला जिला की बात करें तो देखिए आप लोग का हजारीबाग है, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला जो है हजारीबाग है। और दोस्तों इसके बारे में थोड़ा हम कुछ बात कर लें, राज्य में जो है वार्षिक वर्षा का अंतराल जो है क्या है, तो वार्षिक वर्षा का अंतराल 100 से 200 सेंटीमीटर जो है वार्षिक वर्षा का अंतराल है राज्य में। चलिए अगले क्वेश्चन देखते हैं। देखिए झारखंड राज्य के किस जिले में सिंचाई की सर्वाधिक आवश्यकता होती है? तो सिंचाई की सर्वाधिक आवश्यकता दोस्तों देखिए किस जिले में होती है? साहेबगंज, दुमका, गुमला, गोड्डा, ये सब जगहों में जो है सर्वाधिक सिंचाई की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर देखिए उपयुक्त सभी आप लोग का जो इसमें सही आंसर आ जाएगा। थोड़ा देखिए हम आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बात करने चाह रहे हैं। देखिए यहाँ पर देखिए जैसे कि बात हो रही है सर्वाधिक, तो उच्च आवश्यकता आ, मतलब सिंचाई वाले ज़िले की बात करें, उच्च आवश्यकता सिंचाई वाले ज़िले कहाँ कहाँ, तो देवघर, लोहरदगा, रांची एवं आप लोग का पश्चिमी सिंहभूम, ये सब देखिए उच्च आवश्यकता मतलब उच्च सिंचाई वाले ज़िले हैं। ठीक है, मध्यम सिंचाई वाले ज़िले की बात करें तो गढ़वा है, पलामू है, हजारीबाग है, गिरिडीह, ये सब देखिए मध्यम सिंचाई वाले ज़िले हैं। निम्न सिंचाई वाले ज़िले की बात करें तो चतरा है, बोकारो है, धनबाद है, और आप लोग का दोस्तों आज फिर आ जाएगा पूर्वी सिंहभूम आ जाएगा। ठीक है, देखिए अगले क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी परियोजना भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? तो ये तो कुछ नहीं है, सो यहाँ पर देखिए इसी में आप लोग का हालांकि आंसर है। तो इसका जो है सही आंसर होगा बी नंबर से, जो कि दामोदर नदी घाटी परियोजना, ठीक है, जिसे जो है 1948 में स्थापित किया गया, प्रारंभ मतलब स्टार्ट किया गया 1948, दामोदर नदी घाटी परियोजना जो कि 1948 में देखिए स्टार्ट किया गया। और यह जो है झारखंड तथा पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। ध्यान रखिएगा इसमें दामोदर नदी घाटी परियोजना है, परियोजना जो है झारखंड तथा पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, यह अमेरिका की टेनिस घाटी परियोजना से प्रेरित है। ठीक है, और इस परियोजना के संचालन के लिए जो है दामोदर नदी नदी घाटी परियोजना के संचालन के लिए 7 जुलाई 1948, ठीक है, 7 जुलाई 1948 ईस्वी को जो है दामोदर घाटी निगम यानी डीवीसी की स्थापना की गई है। ठीक है, जिसका मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर है, तो कोलकाता है।
देखिए अगले क्वेश्चन है, जैव विविधता की दृष्टि से संपन्न क्षेत्रों में निम्न में से कौन सा क्षेत्र झारखंड के अंतर्गत शामिल है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, डी नंबर तो दोस्तों जो कि सारंडा वन, नेतरहाट पहाड़, पारसनाथ पहाड़ी, डी नंबर इसका जो है सही आंसर आ जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में गिद्धों की कितनी प्रजातियाँ मुख्य रूप से पाई जाती है? तो देखिए झारखंड राज्य में गिद्धों की सो मुख्य रूप से तीन प्रजातियाँ पाई जाती है। कौन कौन सी है? तो ध्यान रखें जिप्स बेंगलेसिस, जिप्स इंडिकस और अजिप्सियन, ये तीन जो है प्रजातियाँ मुख्य रूप से झारखंड झारखंड में जो है पाई जाती है गिद्धों की। और ध्यान रखिए सो ये जो प्रजातियाँ हैं धीरे धीरे विलुप्त हो रही है। इसका प्रमुख कारण है पशु पशु का जो है एक दर्द निवारक गोली है दोस्तों जिसका नाम है डाइक्लोफेनिक। इस दवा के कारण जो है ये प्रजातियाँ जो है विलुप्त हो रही है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न में से कौन सा जो है रेल मंडल झारखंड राज्य में है? तो देखिए झारखंड राज्य में कौन सा जो है रेल मंडल आप लोग का है? तो ये तीनों ही देखिए आप लोग का रेल मंडल झारखंड राज्य में है, जो कि धनबाद, चक्रधरपुर और रांची, ये तीनों ही आप लोग का देखिए सही आंसर आ जाएगा। देखिए दोस्तों कुछ हम आपको बताने चाह रहे हैं। देखिए झारखंड में जो है रेल मार्ग की कुल लंबाई हम लोग बात करें तो देखिए तेईस सौ चौरानवे किलोमीटर जो है झारखंड में रेल मार्ग की कुल लंबाई है। ठीक है, झारखंड में सबसे पहला रेलवे लाइन की बात करें दोस्तों देखिए अठारह सौ बासठ ईस्वी में जो है कोलकाता से राजमहल तक किया गया है। ठीक है, झारखंड में सबसे पहला रेल मंडल की बात करें तो अठारह सौ बासठ में कोलकाता से राजमहल तक देखिए किया गया था। ठीक है, दो रेलवे जोन है झारखंड में, जो कि पूर्वी पूर्वी मध्य रेलवे और दूसरा है दोस्तों देखिए दक्षिणी पूर्वी रेलवे। ठीक है, दक्षिणी पूर्वी रेलवे को जो है बंगाल नागपुर भी कहा जाता है। देखिए पूर्वी मध्य रेलवे की जो है मुख्यालय है दोस्तों आप लोग का हाजीपुर है और दक्षिणी पूर्वी रेलवे की मुख्यालय आप लोग का जो है कोलकाता है। तो ये सब दोस्तों आप लोग को देखिए ध्यान रखना है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों कि राजस्व प्राप्ति की राजस्व प्राप्ति के आधार पर जो है धनबाद झारखंड का जो है सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। देखिए अगला क्वेश्चन है, TISCO iron sorry TISCO Tata iron and steel company की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो देखिए Tata iron and steel company की स्थापना जो है 1907 यानी सी नंबर इसका जो है सही आंसर होगा। इसके द्वारा दोस्तों ध्यान रखिए दरोबाजी दोराबाजी टाटा द्वारा जो है साकची जमशेदपुर में इसकी जो है स्थापना किया गया था। और यहाँ से दोस्तों ध्यान रखिएगा 1911 में जो है इस संयंत्र से लोहा, ठीक है, इस संयंत्र से लोहा का उत्पादन तथा उन्नीस सौ चौदह उन्नीस सौ चौदह में से देखिए इस संयंत्र से उत्पा इस्पात का जो है उत्पादन स्टार्ट किया गया। देखिए अगले क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में लौह अयस्क का सर्वाधिक भंडार आपको जो है बतानी है। तो लौह अयस्क का सर्वाधिक भंडार दोस्तों देखिए सिंहभूम क्षेत्र आ जाता है, ए नंबर इसका जो है सही आंसर आएगा। देखिए सिंहभूम क्षेत्र का इसका जो है सही आंसर होगा ए नंबर, ठीक है, जो कि लो अयस्क का सर्वाधिक भंडार सिरभूम सिंहभूम क्षेत्र में है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जिसका विस्तार दोस्तों उड़ीसा के मयूरभंज एवं क्योंझर तक है, ध्यान रखिए जिसका विस्तार जो है कहाँ से कहाँ तक है, तो उड़ीसा के मयूरभंज एवं क्योंझर तक है, ठीक है। यह विश्व का जो है सर्वाधिक लोह भंडार वाला क्षेत्र कहा जाता है। देश में जो है कुल लौह अयस्क भंडार का लगभग ध्यान रखिएगा 26% जो है झारखंड राज्य में विद्यमान है। झारखंड में हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से झारखंड का जो है ध्यान रखिएगा दूसरा स्थान है, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखिए। झारखंड में जो है हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से झारखंड का जो है दूसरा स्थान है। यहाँ जो है नोवामुंडी, आप लोग नाम सुने होंगे, नोवामुंडी की खान एशिया में जो है लौह अयस्क की सबसे बड़ी खान है। तो इसका आप लोग ख्याल रखिएगा, ख्याल रखिएगा। सो नोवामुंडी की खान जो है एशिया में सबसे बड़ी लौह अयस्क की खान है, ठीक है। और एक और इसमें आप लोग ध्यान रखिएगा पश्चिमी सिंहभूम का जो है चिरिया नामक स्थान, ध्यान रखिएगा चिरिया नामक स्थान जो लौह अयस्क के भंडार की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। देखिए अगले क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में कुल कितने विद्युत क्षमता स्थापित है? तो झारखंड राज्य में दोस्तों कुल कितने विद्युत क्षमता स्थापित है? छब्बीस सौ छब्बीस मेगावाट इसका जो है सही आंसर होगा। देखिए इसको जो है वर्गीकरण किया गया है इसका, तो राज्य सरकार द्वारा देखिए इक्यावन प्रतिशत यहाँ पर देखिए मेगावाट दिया जाता है। इक्यावन इस इतने इतना में से देखिए इक्यावन प्रतिशत राज्य सरकार द्वारा दिया जाता है, निजी क्षेत्र द्वारा देखिए यहाँ पर जो है पैंतीस प्रतिशत और केंद्र सरकार द्वारा जो है चौदह प्रतिशत इनका जो जो योगदान रहता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर बात करें तो देखिए कोयला आधारित यहाँ पर आप लोग का जो है कितना प्रतिशत उत्पादन किया जाता है, तो इक्यानवे प्रतिशत जो है कोयला आधारित, जल आधारित जो है आठ प्रतिशत जो है जल आधारित उत्पादन किया जाता है और नवीकरणीय द्वारा तो देखिए ध्यान रखिएगा एक प्रतिशत जो है नवीकरणीय द्वारा उत्पादन किया जाता है।